Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज हम बात करेंगे Demolition के बारे में। ये सिविल वर्क है, जब भी हम ऑयल एंड गैस में भी होता है, कोई पुरानी building होती है तो Demolition बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Demolition होता क्या है। Demolition क्या है, वो एक्ट है जो tearing है। हम किसी कंस्ट्रक्शन को गिराते हैं, डिस्ट्रॉय करते हैं किसी structure को completely या partly हम उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, building को या structure को। ये कंप्लीट प्लानिंग के जरिए होता है और कंट्रोल मेथड के जरिए होता है। सो, ये हम लोग ब्रेक करता है, बहुत सारा प्रोसीजर है, मैं आगे बात करूंगा। ब्रेक करते हैं हम लोग, sabotage करते हैं हम लोग structure और building को, जैसे मैंने बताया partly या फुल। अब इसकी रीज़न क्या है, building गिराने का रीज़न क्या होता है? बहुत सारा रीज़न है, लेकिन हम कुछ बातें कर लेते हैं कि ये एक्सपायरी फॉर service, building की एक्सपायरी डेट हो गई है, उसका design चेंज करना है, renovation है, structure damage हो गया है building का, ये चीज़ें अगर होती है या उसमें कोई भी ऐसा ख़तरा या कोई dangerous सिचुएशन आ गया है जिससे चांस है कोलैप्स होने का, तो इन सिचुएशन में building को Demolition करते हैं, रिनोवेट करते हैं, नई building बनाते हैं, या Demolition के बाद जो भी करना है वो करते हैं। Okay, type of demolition, normally तीन टाइप का Demolition होता है, manual, mechanical, explosion. Manual आपको मालूम है, हम लोग अपने अपने हाथ की ताकत से करते हैं। Mechanical का मतलब हम लोग एक्सकावेटर वगैरह होता है, उसके अंदर बिट होता है, उसके जरिए करते हैं। या Explosion, नॉर्मली हम लोग यहाँ Explosion जो भी पब्लिक एरिया है वहाँ पे नहीं करते हैं, पहाड़ों में करते हैं Explosion वाला जो Demolition है, या ऐसी जगह जहाँ पे कोई ख़तरा नहीं है। सो ओके, हम hazards के बारे में जान लेते हैं कि hazards क्या होता है। Hazards में इसमें क्या है, बीइंग स्ट्रक बाय फॉलिंग और collapsing structure, collapse of building, building गिर सकता है, कॉन्टेक्ट विथ लाइव और over a transmission, over a transmission जा रहा है उससे गिरने के बाद उससे टच हो सकता है, आ, या कोई भी लाइव लाइन है उसमें टच हो सकता है। डेब्रिस, अभी ऊपर जो कचरा है, ए, जो भी हम डेमोलिश कर रहे हैं उस वक्त ऊपर से गिर सकता है। जब भी हम डेमोलिश करने के टाइम में फ्लाइंग भी कर सकता है डेब्रिस। इलेक्ट्रोक्यूशन, कहीं इलेक्ट्रिसिटी आसपास में, कोई नीचे भी building के अंदर है, ये इलेक्ट्रोक्यूशन भी होने का चांस है। नॉइज एंड वाइब्रेशन, आवाज़ होगी, वाइब्रेट तो होगा ही, आपको मालूम है। इम्प्रॉपर एक्सेस एंड इग्रेस भी hazards में काउंटिंग होता है। ये, ये किसी चीज़ में आप जाएंगे, अगर इम्प्रॉपर एक्सेस एंड इग्रेस यानी आने जाने का रास्ता सही नहीं है, वो भी एक हजार्ड है।
और ऊपर से गिरने के बाद जैसे कि बिल्डिंग पूरी गिर जाएगी अगर सोइल स्टेबल नहीं है और आपने शुरू किया तो। मैनुअल हैंडलिंग का भी प्रॉब्लम है, आपने मटेरियल उठाया उससे जो बहुत हेवी है तो आपको बैक पेन हो सकता है, बैक इंजरी हो सकता है, तो ये भी एक हजार्ड है। डस्ट वगैरह है जो कंटेनिंग सिलिका निकलता है, ये भी आपको डस्ट, आपके अंदर डस्ट जाएगा और आपको प्रॉब्लम हो सकता है। फ्लड्स हो सकता है, पाइपलाइन टूट गया, उसके अंदर कहीं पाइपलाइन है तो फ्लड भी आ सकता है। अगर एक्सप्लोजिव यूज़ कर रहा है तो उसमें फायर एंड Explosion का हजार्ड्स आएगा। और हेल्थ हजार्ड भी हो सकता है, जैसे केमिकल वगैरह है उसमें तो हेल्थ हजार्ड एस्बेस्टस है, लेड बेस्ड कोटिंग वगैरह है, तो ये चीज़ें जब हम डेमोलिश करेंगे तो ये हमारे लिए हजार्ड हो सकता है। बायोलॉजिकल कंटामिनेट्स भी हो सकता है, जैसे कि बहुत सारा पॉइजनस इंसेक्ट, स्नेक भी हो सकता है, स्कॉर्पियन हो सकता है, या कोई भी रेप्टाइल हो सकता है, कोई भी इंसेक्ट हो सकता है जो ह्यूमन को प्रॉब्लम कर सके। सो दोस्तों, इसका कंट्रोल मेजर बहुत ईजी है। प्लानिंग हमें करना है, केयरफुल स्टडी करना है कि structure को कैसे डेमोलिश किया जाएगा और उसके सराउंडिंग एरिया में कुछ है तो नहीं। Gas, water, water, electricity, steam, ये जो भी चीज़ें हैं इनको हमें बंद करना है और इनके अथॉरिटी से हमें कांटेक्ट करना है। जो भी टूटने वाली मटेरियल है जैसे ग्लास और फाइबर, इन चीज़ों को हमें बाहर निकालना है। एम एस आर ए हमें चाहिए, पी टी डब्ल्यू चाहिए, एन ओ सी चाहिए, रिटर्न क्लियरेंस चाहिए फ्रॉम सब डिपार्टमेंट से, रिटर्न जैसे कि यूटिलिटी वगैरह से। ट्रैफिक रूट्स हमें चाहिए, अगर ट्रैफिक रूट हमें डिस्टर्ब हो रहा है तो हमें उस ट्रैफिक रूट का चेंज करना पड़ेगा, यह हमें कंसीडर करना है। और ये ऊपर से कभी भी डेमोलिश करना है तो ऊपर से, नीचे से नहीं, ऊपर से डेमोलिश करना है, ताकि नीचे से करेंगे तो पूरा गिरेगा, बाद में प्रॉब्लम हो जाएगा। देखिए, बिल्डिंग को हम डिकॉन्टामिनेशन करेंगे, यानी उसके अंदर कोई ऐसी चीज़ हम नहीं रखेंगे जिससे कंटामिनेशन हो और जो भी काम कर रहा है उनको तकलीफ हो सके। बैरिकेशन करेंगे, जो बैरिकेशन है बिल्डिंग के हिसाब से बैरिकेशन होता है। अब भी बिल्डिंग सपोज एट मीटर का बिल्डिंग है तो हमें वहाँ बिल्डिंग से ट्वेल्व मीटर तक हमें बैरिकेशन करना है, फोर मीटर एक्स्ट्रा, क्योंकि वन पॉइंट फाइव का हम रेंज लेके चलते हैं। साइनेजेस कर करेक्ट लगाना है, परफेक्ट लगाना है। सिक्योरिटी पर्सनल होना चाहिए जो एंट्री करने के लिए और एग्जिट होने के लिए सिक्योरिटी कंट्रोल होना चाहिए। प्रॉपर ट्रेनिंग होना चाहिए जो भी क्रू है, और कम्युनिकेशन गैप नहीं होना चाहिए, कम्युनिकेशन एक दूसरे के साथ होना चाहिए। और जो भी डेब्रिस है उसे इमीडिएट निकालना है, उसके अंदर छोड़ना नहीं है। वर्क एट हाइट का प्रोसीजर भी फॉलो करना है। अगर हमें वर्क एट हाइट पे ऊपर अब कुछ काम चल रहा है तो हम अगर ऊपर गए कुछ काम के लिए तो वाटर होस जो है वो हमारे पास इनर्जाइज होस रेडी रहना चाहिए। बाई चांस कोई फायर होगा तो हम यूज़ कर सकते हैं। और फायर ब्रिगेड के अगर हेल्प चाहिए तो एज पर एम एस आर हम फायर ब्रिगेड से भी हेल्प लेंगे। फायर एक्सटिंग्विशर होना चाहिए, सन बकेट होना चाहिए, प्रॉपर पीपीज यूज़ करना चाहिए, हाउस कीपिंग क्लियर होना चाहिए, प्रॉपर इल्यूमिनेशन होना चाहिए। स्पेशली इसका तरीक़ा होता है कि ऐसे वक्त में किया जाए जहाँ के लेस मैन पावर हो, ताकि लोगों को डिस्टर्ब नहीं हो। सो इमरजेंसी एग्जिट होनी चाहिए, जो Demolition साइट है उधर से कैसे इमरजेंसी में एग्जिट करेंगे। फर्स्ट एड बॉक्स होनी चाहिए, फर्स्ट एडर चाहिए, certified emergency stand by vehicle होना चाहिए। अगर काम नहीं हो रहा है, याद रखना है कि काम अगर नहीं हो रहा है तो ऐसे हालत में जो सिक्योरिटी पर्सनल है वो उसको बताना है और वहाँ पे एक सिक्योरिटी बूथ हमें बनाना है। उस बूथ के ज़रिए से अनऑथराइज एंट्री को प्रोहिबिटेड करना है, कोई भी आदमी अनऑथराइज अंदर नहीं जाना है। जो Demolition वर्क है वो कोशिश करना है कि अब जैसे मैंने बताया कि कम लोग हो, लेकिन ऐसे वक्त में नहीं करना है कि जिस टाइम में आंधी आ रही हो, स्टॉर्म हो, हेवी रेन हो, इन वक्त में, ऐसे वक्त में नहीं करना है क्योंकि मटेरियल कहीं और जाएगा। सो फ्रेंड, आशा है कि आपको ये पसंद आया होगा और इसमें कुछ कमी है तो आप बोलिए, इंशाल्लाह मैं उसको पूरी करूँगा। Thank you very much friends. आप लोग लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें कि हमारी जो भी नई वीडियो आएगी आपको मिल जाए। ठीक है, थैंक यू अगेन।